हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं आपका यूट्यूब चैनल इस्टेडी विट टाइगर दोस्तो यदि आप इस चैनल पहली बाहर आ रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें माई चैनल और प्रेस बेल आइकन जिससे आपको लेटर इस नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे हैं तो दोस्तो आई हम स्टाट करते हैं अगला पार्ट ठीक है तो यहां पर हम ठीक है फिप्टी टू कोईशन तक हो चुका था तो फिप्टी थ्री कोईशन पर आ गए हैं तो फिप्टी थ्री कोईशन देखते हैं बोल्ड बोल्ड परियोजना हाल ही में भारत के किस राज में शुरू की गई राजस्थान पहरियाड़ा बिहार मदपर्देश तो 53 का क्या होगा ए राजस्थान आईए देखते हैं अगला प्रस्थान संयुक्त राष्ट की को वैक्स योजना के अंतरगत कोविड-19 की मुफ्त वैक्सीन पाने वाला पहला देश कौन सा है तो पहला देश कौन सा है तो कोविड से रिलेटेड भी आपको कोश्चन थोड़ा बहुत पढ़के जाना है ठीक ह तो यह है आपका 54 54 का है आपका बताईए तो यहाँ पे घाना है ठीक है तो मुफ्त वैक्सीन पाने वाला पहला देश घाना अंतरिच में जाने वाले भारती मूल की दूसरी अमेरिकी महिला अंतरिच शात्री कौन है तो बताईए दूसरी कौन सी है तो यह है आपका शीरस बांदला ठीक है इस पर आप लगा लेजिएगा ठीक है फिर उक्त उस भारती पहलवान का नाम क्या है जिस पर हाल ही में डोपिंग के दो साल का प्रतिबंद लगाया है तो यह हो जाएगा आपका सुमित मलिक ठीक है यह सारे प्रस्ण पिछली बार आए हुगे प्रस्ण है ठीक है आए देखते हैं अगला प्रस्ण भारत का वगा कौन सा प्रत्थम राज्य है जहां एंड टू एंड यी कैबिनेट प्रणाली लागू की गई है तो यहां हो जाएगा हिमाचल प्रदेश में ठीक है तो अगला प्रस्ण है किस भारती मंत्राले द्वारा हाल ही में 2019-2020 के लिए UDISE सुरू किया गया था तो किस के लिए बताइए तो यह हो जाएगा आपका सिच्छा मंत्राले के लिए ठीक है स्मार्ड निर्माता वीवो ने किस क्रिकेट खिलाडी को अपना ब्रांड अमबेस्टर नियुक्त किया है तो यह किया है विराट कोहली को ठीक है तो ब्रांड अमबेस्टर जिदने भी है उसको भी थोड़ा आप लोग देखते चाहिएगा ठीक है आर्टिफीशिल इंट्लिजेंस आधारित पोर्टल भारत के किस नयायले के लिए सुरु किया गया तो बताएगे किस के लिए सुरु किया गया है तो यह आपका है सर्वोच नियाले के लिए ठीक है सुप्रिम कोर्ट कितने भारती राज नेपाल से सीमा साज़ा करते हैं तो कितने राज जी की बात कर रहा है तो बताईए तो यहाँ पर होगा पाँच राज जी ठीक है निम्न में से कोस्टा रिका की राज़धानी कौन सी है तो कोस्टा रिका की राज़धानी है सान जोस हाँ तो क्या है इसकी राज़धानी सान जोस है ठीक है केंदे सासित प्रदेश लच दीप की आधारिक भासा निर्में से क्या है तो बताईए आधारिक भासा क्या है तो है आपका मल्यालम ठीक है वहाँ के अधिकारिक भासा क्या है मल्यालम है भारत के सम्विधान के अनुसार लोगसभा के सदस्यों के अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है तो यह सम्विधान से रिलेटेड है कोईशन ठीक है तो यहाँ पर होगी 552 ठीक है इससे अधिक नहीं हो सकती है अब बढ़ाना होगा तो फिर संसोधन किया जाएगा हिंदी दिवस कब मनाया जाता है तो यह तो आप जानते होंगे हिंदी दिवस कब मनाया जाता है इन वे से कौन सा देष सार्क का सदस नहीं है नेपाल बंगला देश अफगानिस्तान मैमार तो पताईए कउन सा देष है जो तो यहाँ पर मैमार नहीं है ठीक है बाकी सारे है निम्निमेसिक किस अस्थान पर अजन्ता एलोरा की गुफाएं इस्थित है तो यहाँ पर देखे कौन से है तो यह आप पढ़े होंगे अरजन्ता की गुफाएं जो है एलोरा की गुफाएं औरंगाबाद में ठीक है कहाँ पर है औरंगाबाद में ओडम किस भारती है राज इकेंदर सासित प्रदेश का सांस्कृतिक उत्सो है तो ओडम है आपका बताईए ओडम कहां कहा है ओडम है केरल का ठीक है ओडम कहां कहा है केरल का है निमलिखित में से कौन सा ग्रह सूरी के सबसे नस्दीक है तो सबसे नजदीक ग्रह काउन सा है तो बुद्ध है ठीक है नोबल पुरसकार जीतने वाले प्रथम एशियाई काउन थे तो ये हो जाएगा आपका रविनाट टेग और हो जाएगा ठीक है प्रथम एशियाई थे नोबल पुरसकार भी जेता और ये 175 जो है ये कोईश्चन आपको साल्व करना है तो आपको इसको पहले पढ़ना पढ़ेगा ठीक है तब ही आप कर पाएंगे तो गद्ध्यांस के लिए मैं इसको तो ये गद्ध्यांस से आप इसको पूरा पढ़ लीजिएगा ठीक है मैं अंजर बताए दे रहा हूँ ये आप निकाल सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर जो पहला कोईश्चन है ठीक है गद्ध्यांस को पढ़िएगा पहला कोईश्चन आपको बगल में दिखने लगेगा ठीक है तो विस्व में सांती क्यों आवर्शक है तो यहाँ पर आपसंज होगा आपका आपसंज होगा मानो जाती के विकास के लिए क्योंकि इसको आप पूरा पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा ठीक है नेक्स्ट कोईश्चन है विस्व सांती की अवस्थापना के लिए सबसे आवर्शक है तो इसको आप पहले कर लिएगा ठीक है वीडियो को पॉस करके उसके बाद आप लगाईएगा ठीक है तो यह आपका 72 का B हो जाएगा आहिंसा और प्रेम कठोर से कठोर हिर्दे को भी कोमल बनाया जा सकता है तो यह 73 का आपका C हो जाएगा ठीक है आहिंसा दोरा किसी भी राष्ट के स्वर्णिम युग के प्रमुक्तत्व है तो यह आपका हो जाएगा सुख सांती और रचनात्मक कारिय ठीक है नितांत सब्द का उप्युक्त पर्याय है तो नितांत सब्द का उप्युक्त पर्याय क्या है बताईए तो यह हो जाएगा आपका नितान्त मतलब बिल्कुल ठीक है तो यह आप पूरा ठीक है साल्फ कर लिए हैं अगला देखते हैं तो पहले आप इस पूरे पैराग्राफ को पढ़ लीजिए ठीक है उसके बाद कोईश्चन साल्फ करते हैं वीडियो को पॉस करके यह पूरा पैराग्राफ आप पढ़ लीजिए ठीक है तो अगला प्रशन है विज्ञान मानों की सबसे बड़ी सक्ति इसलिए कही गई है क्योंकि इसके बल से मनुष्य आगे बताइए कौन सा होगा इसमें आप उसको पढ़े होंगे तो आपको पता चल गया होगा ठीक है तो यह आपका हो जाएगा प्रकृति और प्राणी जगत का सिर्मौर है ठीक है अब अगला प्रश्ण है वाईग्यानिक चिंतन पद्धती ने मनुष्य का सबसे बड़ा उपकार यह किया है मुक्ति मिली है इसे मुक्ति मिली है अगला प्रश्ण देखते हैं तो आपसन है संतुलित अनुचिंतन से पुरानी सिस्ट अपचर्गताओं से भ्रमपोण रोडिवादी विचारणाओं से प्रार्चीन सांस्कृतिक परंपराओं से तो बताएए कौन सा होगा तो यहाँ पर जो होगा वो भ्रमपोण रोडिवादी विचारणाओं से ठीक है विस्व के परिवारवत लगने का प्रमुक कारण है बताएए तो यातायात एम संचार साधनों का विकास ठीक है हस्ताम अलग सब्द से अभिप्रेत है तो यह अप्सन डी हो जाएगा आपका असपस्ट और अनायास बोध गम्या भैग्यानिक चिंतन पदबंद से आशय है तो यह हो गया इसके बाद आता है आपका एक्क्यासी से पचासी पांच कोश्चन आते हैं आपके ग्राफ के तो यह ग्राफ है देखे एक्यासी से पचासी परश्चन ग्राफ पर अधारित है और ग्राफ में एक परिच्छा में साथ चात्रों का इतियास और भूगोल के अंकों का अनुपात दिया गया ठीक है अंकों का अनुपात यहाँ पर चात्र है एक से साथ और यहाँ पर अंक दिये गए ठीक है अंकों का अनुपात तो यहां पर जो पहला प्रस्ण निकल के आ रहा है तो कितने चात्रों ने भूगोल की अपेच्छा इतिहास में ज्यादा अंक अर्जित किये हैं तो कितने अंक अर्जित की है इतिहास ठीक है भूगोल की अपेच्छा इतिहास में तो यह आप निकालेंगे तो B हो जाएगा ठीक है ओप्शन B जो है तीन आएगा ठीक है अगला प्रस्न है निम्न मैसे किन चात्रों को भूगोल की अपेच्छा इतिहास में कम अंक मिले तो कितने चात्रों को मिले हैं तो यह आप देखेगा तो इसका आप्शन होगा आप्शन बी होगा ठीक है एक दो तीन छे भूगोल में कच्छा तीन से चार के मध्य अंक की प्रतिस्त बढ़त है क्या है बताईए तो यह से आप कोश्चन साल्व कर लिजेगा ठीक है आगे मैं चेप्टर चे पढ़ाऊंगा तो उसमें बताऊंगा तो यह आपका आप्शन बी हो जाएगा ठीक है 20 इतिहास भूगोल के अधिक्तम अनपात और नियुंतम अनपात का अंतर कितना है तो अंतर निकालने के लिए तो यह आपका हो जाएगा आप्शन डी 1.20 चात्र चार को भूगोल में 60 अंक मिले इसके इतिहास के अंक कितने है तो यह हो जाएगा आपका आप्शन C-75 तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों यह दिए वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रिस बेल एकन जिसे आपको लिटेशन नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहा है THANK YOU FRIENDS FOR WATCHING MY VIDEO, JAI HIN JAY BHARAT